मेरे रश के कमर तुने पहली नजर जो नजर से मिलाई मज़ा आ गया हुआ है आज पहली बार जो ऐसा मुस्कुराया हूँ तुम्हें देखा तो जाना ये कि क्यों दुनिया में आया हूँ पहली पहली बार महुबत्ती है कुछ न समझ में आए मैं क्या करूँ सूपर हिट गानों की ये बोल उस कोरे कागस पर लिखे गए हैं जिनकी लाइनों में यदि उचित शब्द पिरोई जाए तो भविष्य समर सकता है और अगर अनरगल शब्द लिखे जाए तो भविष्य अंधिकार में भी डूप सकता है बिल्कुल ठीक समझ रहे हैं आप ये उत्तर पुष्टिका ही है जो फतेहबाद में दस्वी की परिक्षा के दोरान चातरों को दी गई थी हाला कि इन पर लिखे जो ये दो-तीन गाने के बोल हमने आपको सुनाए वो तो सिर्फ कुछ नमूने थे उत्तर पुष्टिका में लिखे गए सभी मसकरे और गाने सुनेंगे तो सर से लेकर पाव तक पूरा शरीर जन्ना उठेगा और दिमाग ये सोचने पर मजबूर हो उठेगा कि हमारी युवा पीड़ी किस अंधेरी दुनिया में भठक रही है इसमें साइंस का पेपर चेक कर रही हूँ इसमें बच्चे की सिरफ सेवन मार्क्स हैं आउट और सिक्स ते आप जैसे पूछ रहे हैं कि बच्चे कुछ और अटेम्ट करते हैं इस बच्चे ने मोस्टली पेपर में सॉंग्स लिखे हुए है जैसे पहली पहली बार महबद की है कुछ ना समझ में आए नैन कटोरे पागल छोरे मेरे रस के कमल तुने पहली नजर हुआ है आज पहली पहली बार स्ट्राइक की है और बच्चे की सरफ सेवन मार्स ये तो बात रही एक उत्तर पोश्टिका की आए दूसरी पर नजर डालते हैं घौर से देखिए इस आंसर शीट को इसमें एक चात्रा ने शब्दों के जरिए अपनी बेचारगी दर्शाई है और पास करने के प्यवज में इज़्द की दोहाई दी है चात्रा ने इसमें क्या लिखा है आई आपको ग्राफिक्स के जरिए दिखाते हैं और सुनाते हैं आप सर हो या मैडम जो भी हो कोई बात नहीं मगर मेरी रुक्वेस्ट है कि एक दो नंबर की कमी हो तो प्लीज पास कर देना मैं गरीब हूँ और अनाद भी मेरी शादी होने वाली है फेल कर दिया तो बेज़्दी हो जाएगी ये जानकर आपको और भी हैरत होगी कि इस परिक्षा में कुछ छात्र ने लिखा जै बावे दी तो कुछ ने जै माता दी मगर एक छात्र ने ऐसा भी किया जिसने पास करने के लिए कोई मिनत नहीं की किसी बात की दुआही नहीं दी बस उसने उत्तर पुष्टे का पर अपना मुबाईल नमबर लिखा और प्लीज कॉल मी लिखकर कोरी कोरी उत्तर पुष्टे का जमा करवा दी परिक्षा के दौरान किसी चात्र ने लिखा हरियान भी गाना चन चन बोले तेरी तागडी भीड़ा पलंग मैं चे तक चलाऊं तन्य चसका फरारी का तो किसी ने लिखा पंजाबी गीत लाके तिन पैग बलिये आपको बता दे कि इससे पहले परिक्षा के दौरान चात्रों द्वारा उत्तर पुष्टिकाओं में पैसे रखने के मामले सामने आते थे लेकिन हरियना में गानों और मस्खरों का प्रेयोग उत्तर पुष्टिकाओं में काफी कम ही सामने आता था आना कि छात्रों द्वारा लिखे गई गानों और मस्खरों से सिक्षकों को कोई लेना देना नहीं है उनका कहना है कि परिक्षा में गानों मस्खरों और गुजारिशों के लिए कोई जगे नहीं है पतेहबास से रमेश भट पंजाब केसरी टीवी